असलाव अलेकुम और रहमतुल्लाहिव वरकात हूँ जमात बंजू मिस्कॉलर्शिप इम्तिहान के वीडियो सीरीज में आपका खैर मगदम है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो से रिलेटेड टेस्ट के लिंक दी गई है आप आखिर तक देखिए और उसे हल की अंग्रेजी के आज की वीडियो में हम एड्जेक्टिव्स इससे मुतालिक मालूमात हासिल करने वाले हैं अलहम्दुल्लाह हमारे सिलेवस में लेटर्स ओफ़ अल्फबेट, वोकैबलरी, पंक्टुइशन मार्क, नियूमरिकल इंफॉमेशन, क्रियेटिव धिंकिंग और स्टॉक एक्स्प्रेशन तक के टॉपिक, सब टॉपिक्स कम्प्लीट हुए है, उनकी वीडियो के डिस्क्रिपिशन में उससे रिलेटेट टेस्ट के लिंक भी आपको दी गई है, आज का जो हमारा टॉपिक है, वो मिसलेनियस, इसका सब टॉपिक है, एड्जेक्टिव्स यानि जिसे हम उर्दु में सिफते कहते हैं, सिफत यानि एड्जेक्टि्स वो अलफाज होते हैं, तो इस्म यानि नाउन और जमीर यानि प्रोनाउन के बारे में हमें कुछ बताते हैं, जैसे मिसाल के तोर पर good boy में लवज जो good है, वो हमें boy के बारे में बताता है, यान तारीफ बयान कर रहा है इसलिए good जो है वो शिफत है यानि adjective है अब adjectives जो है वो दो तरह के है main adjectives एक descriptive adjective और restrictive adjective के भी सब topics है वो हम साथ में यहाँ पर देखते हैं descriptive adjective यानि सिफते तारीफी example जैसे के he is an old man सिफत restrictive adjective यानि सिफते पाबन there are eight kinds of restrictive adjective उसमें से first है adjective of quality adjective of quality में quality कौन सी बताता है जैसे रेहान is a fat boy तो वो boy जो है fat है यह उसकी quality बता रहा है उसी तरह से second है adjective of quantity यानि कितना है यहाँ पर देखिए give me some flowers example है some flowers exactly हमें बता नहीं रहा है कितने लेकिन quantity बता रहा है कि कुछ some यानि कुछ flowers तो यहाँ पर some जो है वो भी adjective आया उसी तरह से adjective of numbers यहाँ पर exactly number दिया जाता है Z has the only one book one यहाँ पर adjective है demonstrative adjective यहाँ पर this is my book तो यहाँ पर this जो है वो adjective है proper adjective के अंदर traders are rich तो यहाँ पर traders जो है वो proper adjective है उसी तरह से distributive adjective इसमें every statement यहाँ पर every जो है वो distributive adjective है उसी तरह से सात्वा है interrogative adjective इसमें which book do you like यहाँ यहाँ पर यह interrogative adjective है उसी तरह से emphasizing adjective उसमें I live in my own house तो own जो है वो यहाँ पर emphasizing adjective है आईए हम इसकी मिसाले देखते हैं ताके और बी ज्यादा आपका concept clear हो choose the adjective in the sentence यहाँ पर example मिसाल दी गई है एक question दिया गया है कि हमें इस जुमले में से adjective दलाश करना है we saw a small puppy near the tree तो हमने अभी देखे हैं यहाँ पर option है a puppy near or small यहाँ पर adjective नहीं सिफत बतायाना है यह जो puppy है उसकी सिफत क्या बता रहा है small puppy है we saw a small puppy near the tree तो हम पर adjective जो small है वो ती आर नंबर का option हमारा सही होगा next है complete the phrase using the correct adjective from the given alternative a dash dash rabbit अब rabbit की खासियत हमें पता है adjective यह उसकी सिफत बताना red tall नहीं red or tall तो नहीं होता है little and cold छोटा और थडड़ा cold यह नहीं थड़ड़ा नहीं होता है soft small and soft यह उसकी adjective है तो के तीन नंबर का option है तो a small rabbit a small and soft rabbit next हमारा example है observe the picture and decide which options describe it the best यहाँ पर एक picture दिया गया है जो के एक tempo या फिर drug का है तो वो हमें इन जो description दिया गया है उसमें कौन से description में वो सही बैटता है जिसे के small and light है वो हलका है छोटा और हलका है नहीं यह भारी होता है tall and fast tall and fast है लेकिन यह उसके लिए सही नहीं बैट रहा है और भी देखते हैं हम old and new पुराना और नया नहीं big and heavy बड़ा भी है और भारी भी है तो इसलिए यह जो चार नंबर का option है वो सही है इसी तरह के और भी questions आपके description में test के link दी गई है उसमें है आप उसे हल कीजे इंचाला हम अगले वीडियो में शुक्रिया